नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसमें दोस्तों आपको डेली आंगनवाड़ी से जुड़ी Latest News की अपडेट मिलती रहेंगी। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में क्या आंगनवाड़ी से जुड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जान लेते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि सर हमें छत्तीसगढ़ से जुड़ी आंगनवाड़ी से जुड़ी Latest News की अपडेट दीजिए और छत्तीसगढ़ के आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं का मानदेय कितना बढ़ा है उससे संबंधित सर प्लीज़ एक वीडियो बनाइए। तो मैंने उस कमेंट पर फोकस करके एक आज की वीडियो छत्तीसगढ़ की रहने वाली आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी वाली न्यूज़ मैंने बनाई है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। अगर फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों नीचे लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे कि मेरे द्वारा भेजी गई कोई भी Latest News की नोटिफिकेशन का अपडेट आपको टाइम से पहले मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो, आंगनवाड़ी बड़ी खुशखबरी थंबनेल में भी लिखा हुआ है, आंगनवाड़ी टुडे ब्रेकिंग न्यूज। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं का मानदेय बढ़ाने का ऐलान सीएम द्वारा किया गया। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय अठारह हजार रुपये और सहायिकाओं का नौ हजार रुपये मानदेय बढ़ाने के साथ साथ इनको सामाजिक सुरक्षा, पेंशन तथा सरकारी कर्मचारी बनाने की भी चर्चा की गई है। तो चलिए दोस्तों ये पूरी जानकारी जान लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो, नई दुनिया एक ऑनलाइन न्यूज़पेपर है, उसमें एक न्यूज़ आई थी, वो छत्तीसगढ़ कोरबा की है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मिले अठारह हजार रुपये वेतन, तेरह जुलाई की है दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हो, आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं सहायिकाओं को सरकारी कर्मचारी घोषित कर न्यूनतम वेतन अठारह हजार तथा नौ हजार रुपये करने की मांग मुख्यमंत्री से की गई है। यानी कि दोस्तों मुख्यमंत्री से वार्ता हुई थी इन आंगनवाड़ी कर्मचारी संघ द्वारा, जिसमें आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का वेतन अठारह हजार रुपये और सहायिकाओं का वेतन नौ हजार रुपये करने की चर्चा की गई थी और इसके साथ ही इनको सरकारी कर्मचारी घोषित भी किया जा सकता है। भारतीय मजदूर संघ ने मुख्यमंत्री से मुलाकात कर आठ सूत्रीय मांग पत्र सौंपा था। सीएम ने प्रतिनिधि मंडल को आश्वस्त किया कि सभी मांग पर विचार कर सकारात्मक निर्णय लिया जाएगा। भारतीय मजदूर संघ के प्रतिनिधि मंडल के गुरुवार को डॉक्टर मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह से कार्यालय में मुलाकात की। इस दौरान प्रतिनिधि मंडल ने कहा है कि बिजली उद्योग में कार्यरत आरटीआई तकनीकी कर्मचारी को तृतीय श्रेणी का दर्जा देने, मृतक कर्मचारियों के आश्रितों को अनुकंपा नियुक्ति देने के प्रकरण लंबित पड़े हुए हैं। इसी तरह बिजली कर्मियों को कैशलेस चिकित्सा सुविधा का लाभ नहीं मिल रहा है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को अठारह हजार रुपये तथा सहायिकाओं को नौ हजार रुपये न्यूनतम वेतन दिया जाना चाहिए। यानी कि दोस्तों भारतीय मजदूर संघ के प्रतिनिधि मंडल ने गुरुवार को मुख्यमंत्री डॉक्टर श्रीमान रमन सिंह से कार्यालय में मुलाकात की थी, जिसमें उन्होंने अपने आंगनवाड़ी कर्मियों के मानदेय से संबंधित चर्चा भी की थी और बढ़ाने का भी ऐलान किया था मुख्यमंत्री ने। सुरक्षा की दृष्टि से सामूहिक सुरक्षा बीमा तथा सेवानिवृत्ति होने पर सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत न्यूनतम पेंशन पाँच हज़ार रुपये प्रति माह देने का प्रस्ताव भी रखा गया है। भामस यानी कि भारतीय मजदूर संघ के प्रवेश महामंत्री आर एस जायसवाल ने बताया कि सीमेंट उद्योग में बीएमएस से संबंध सीमेंट कर्मचारी संघ को मान्यता प्रदान किया जाए तथा पदाधिकारियों को प्रतापित करना बंद होना पड़ा। समस्त दैनिक वेतनभोगी कर्मियों को नियमित करने के साथ ही समस्त उद्योग में कार्यरत ठेका श्रमिकों को ईएसआई हितग्राही कार्ड से जोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा है कि बालकों में नियमित कर्मियों को स्वास्थ्य का हवाला देकर जबरदस्ती ही मेडिकल करवाकर छटनी करने के लिए कोशिश चल रही है, उसे जल्द ही बंद किया जाना चाहिए। भिलाई इस्पात संयंत्र कारखाने में आए दिन दुर्घटना पर कर्मचारी घायल हो रहे हैं। हेल्थ एंड सेफ्टी की दृष्टि से कर्मियों की सुरक्षा सुनिश्चित किया जाना चाहिए और दोषी अफसरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। तो दोस्तों, इन Latest News में भारतीय मजदूर संघ भामस के प्रतिनिधि मंडल ने गुरुवार को श्रीमान रमन सिंह मुख्यमंत्री, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री से वार्ता की थी, जो मुलाकात की थी वो कार्यालय में हुई थी। इसमें उन्होंने अपने प्रमुख मजदूरों के लिए बातें की गई थी, उनकी प्रमुख मांगों खास तौर से आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं के लिए बहुत ही बड़ी मांगें रखी गई थी, जिसमें आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय अठारह हज़ार रुपये और सहायिकाओं का मानदेय नौ हज़ार रुपये करने की भी मांग रखी गई थी। और इसके अलावा भी इन आंगनवाड़ी कर्मियों के साथ सरकारी कर्मचारी बनाए जाए, सामाजिक पेंशन दी जाए और इन्हें अन्य कर्मचारी की तरह ही सामाजिक सुरक्षा भी प्रदान की जाए। तो दोस्तों, इस न्यूज़ के माध्यम से छत्तीसगढ़ के रहने वाले आंगनवाड़ी कर्मियों व हमारे सब्सक्राइबर्स को उनसे सिटी स्टेट से जुड़ी Latest News की अपडेट मिल गई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने सहभागी व आंगनवाड़ी कर्मी के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि चैनल के माध्यम से उन्हें भी आंगनवाड़ी से जुड़ी व शिक्षा विभाग की दैनिक न्यूज़ की भी अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों, इसी तरह आगे की और आंगनवाड़ी से जुड़ी Latest News की अपडेट पाने के लिए प्लीज़ दोस्तों नीचे लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे साइड में बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन बटन को इनेबल करें। तो दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपने अपना कीमती टाइम निकाला। भगवान करे आपका दिन बहुत ही बहुत शुभ हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.